परिवार में चल रही थी खुशियों की तैयारी की अचानक से मातम में बदल के इसे तोर पर मामला भ्युवंडी के 72 गाले की है जहां एक 25 वर्षिय युवक साहिल अंसारी की शड़क दुरगटना में मौत हो गई मिली जनकारी की अनुसार 26 मेंबर को साहिल अंसारी का दिवा था और परिवार जनक के लोग तैयारी में जुटे प्रेशे लेकिन वही इस चड़क हाथ से ने परिवार में मातम जैसा मंजर बना दिया बता दे कि सुबह 10 बजे के दर्मियान 72 गाला की ओर साहिल अंसारी अपने दोचक्ता वाहन से जाही रा था कि अचानक एक तेज रप्तार तरक ने उसे अपने आगोस में लिया जहां साहिल अंसारी गंभी रुप के जक्वी हुआ इस्थानिकों के मदद से उसे भ्योंडी के धामन करना का इस्तित एक्ता हॉस्पिटल में बरती कराया गया जिन्दगी और मौत के लड़ाई लड़ते लड़ते साहिल अंसारी की पाच बजे के दर्मियान मौत हो गई मौत की खबर मिलते ही परिवार में मातम का महौल सा चा गया लेकिन ट्रक ड्रैवर ट्रक को लेकर फराग हो गया वही इस मामले को वोईवारा पॉलिस टेशन में दर्ज भी कराया गया वोईवारा पॉलिस टेशन के आला अधिकारी अपने इस्तर पर मामले की जाच में जुट चुके है ट्रक का नंबर LL01AC6946 बताया गया ट्रक को ट्रैक में रखकर वोईवारा पॉलिस टेशन चानविन कर रही है वोईवारा आपको बता दे कि साहिल अंसारी के सौग को भीवन्डी के स्वरगे इंदरा गांधी अस्पताल में पोस्पाडम के लिए घेज दिया गया